सोनीपत में कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष अशोक तंवर की रैली में फंसी एंबुलेंस में नवजात की मौत का मामला लगातार तूल पकड़ता जा रहा है। इसके साथ ही इस मामले में कांग्रेस प्रदेश अध्यक्ष अशोक तंवर की मुश्किलें बढ़ना भी तय मानी जा रही हैं। हरियाणा के स्वास्थ्य मंत्री अनिल विज ने जानकारी देते हुए बताया कि मुख्यमंत्री के आदेश पर इस पूरे मामले में एसआईटी गठित कर दी गई है, जो इस पूरे मामले की जाँच कर रही है। इस मामले के बाद अब कुछ ऐसे लोग भी सामने आ गए हैं जिनके अपने ऐसे ही कुछ हादसों का शिकार हो गए। क्या है पूरा मामला, देखिए हमारी ये रिपोर्ट।
मुख्यमंत्री जी के आदेश पर एसपी सोनीपत ने इस सारे मामले की जाँच करने के लिए एक एसआईटी गठित कर दी है और उसको कहा है कि आज ही वो रिपोर्ट दें। रिपोर्ट आने के बाद अशोक तंवर ये जो सड़कों पर इस प्रकार से हुल्लड़बाजी करते घूम रहे हैं और लोगों की ज़िंदगी की परवाह नहीं कर रहे हैं, लोगों की ज़िंदगियाँ जा रही हैं, एंबुलेंस को रास्ता नहीं दिया गया, एक दिन के बच्चे की जिस कारण से मृत्यु हो गई है, तो उसकी सारी आज शाम तक रिपोर्ट आ जाएगी।
सब मामला दर्ज करने के लिए भी कहा गया है, शिकायत मिल चुकी है।
नहीं, वो सारा शिकायत मिल चुकी है, लेकिन सारे तथ्यों की जाँच करके और उसके बाद ही कार्रवाई की जाएगी।
ऐसा नहीं कि यह पहली बार हुआ हो कि वीवीआईपी सुरक्षा या ऐसे जलसों या राजनीतिक कार्यक्रमों की वजह से किसी निर्दोष मासूम की जान गई हो। इससे पहले भी कई ऐसे मामले सामने आ चुके हैं। ऐसा नहीं कि यह पहली बार हुआ हो कि वीवीआईपी सुरक्षा या ऐसे जलसों या राजनीतिक कार्यक्रमों की वजह से किसी निर्दोष मासूम की जान गई हो। इससे पहले भी कई ऐसे मामले सामने आ चुके हैं। सोनीपत के इस ताजा मामले के बाद उन परिवारों के जख्म भी हरे हो गए हैं जिन्होंने ऐसे ही हादसों में अपने खोए हैं। 3 नवंबर 2009 के दिन ऐसा ही मामला चंडीगढ़ में सामने आया था, जब अंबाला के रहने वाले सुमित वर्मा नाम के एक व्यक्ति ने डायलिसिस के इलाज के अभाव में अपनी जान खो दी थी। हम आपको बता दें कि सुमित वर्मा एंबुलेंस से पीजीआई जा रहा था, लेकिन उसी दौरान तत्कालीन कांग्रेस के प्रधानमंत्री मनमोहन सिंह के पीजीआई दौरे का कारण वह बेचारा इलाज के लिए दर दर की ठोकरें खाता रहा और आखिरकार बिना इलाज के ही दम तोड़ गया। सुमित वर्मा के परिजन आज भी उस काले दिन को याद करके सिहर जाते हैं और यही मांग करते हैं कि देश में किसी भी वीआईपी या ऐसे राजनीतिक कार्यक्रमों से ज्यादा जरूरी है इंसानी जान। लिहाजा लोग खुद अपनी जिम्मेवारी समझें और सड़क पर चल रही एंबुलेंस के लिए खुद पीछे हो जाएं।
एंबुलेंस को रास्ता पहले देना चाहिए। वीआईपी की इतनी कोई ज़रूरी रैली नहीं है।
पहले मरीज़ की है तबीयत ठीक, वो ठीक है तो ये कार्यकर्ता भी ठीक रहेंगे, अगर पब्लिक ठीक है तो।
जी।
जब पब्लिक को आराम नहीं है तो इन कार्यकर्ताओं का क्या करना।
आपके साथ भी, आपके देवर के साथ भी ऐसे?
हाँ जी, मेरे देवर के साथ भी ऐसे ही हुआ था कि वो पीजीआई लेके गए थे हम उसे ऑक्सीजन दिलाने, तो रास्ते में हमें किसी ने एंट्री नहीं करने दी और हम कभी उस गेट पे भेज देते पीजीआई के, कभी उस गेट पे भेज देते, हम ऐसे ही चक्कर काटते रहे गेट बाई गेट। जब वो मेरी बहू चिल्लाई, मैं चिल्लाई कि हमारा मरीज मर जाएगा, हमें रास्ता तो दो, हमें डॉक्टर तक पहुंचाओ। मनमोहन सिंह जी ने आना था ना तब, तो वो सारे वहाँ प्रेस रिपोर्टर भी आए हुए थे। जब हम चीखे चिल्लाए तब वो हमें अंदर तक रास्ता दिया, तब बताया हमें कि वहाँ ले जाओ। वहाँ लेके गए तो वहाँ डॉक्टरों ने उसे मृत घोषित कर दिया। बिल्कुल जी, पहले एंबुलेंस को जगह देनी चाहिए, वीआईपी को रोकना चाहिए। वीआईपी तो दो मिनट बाद भी जा सकते हैं, मरीज अगर कुछ हो गया तो वो कहाँ से आएगा।
मेरे भाई को डायलिसिस की समस्या थी।
जी।
जब हम उसको ले पीजीआई वहाँ चंडीगढ़ लेके गए, जहाँ डायलिसिस होती थी तो वहाँ से उन्होंने पीजीआई के लिए रेफ़र कर दिया था।
जी।
वो कहने लगे कि इसकी मतलब इको वो वेंटिलेटर पे की ज़रूरत है। तो जब हम उसे लेके पीजीआई की तरफ़ जा रहे थे तो रास्ते में पता लगा कि मनमोहन सिंह जी आ रहे हैं। उन्होंने वहाँ पीजीआई में की कोई कॉन्फ्रेंस थी, वहाँ शामिल होना था। तो रास्ते में पुलिस वालों ने मुश्किल से रास्ता रोक रखा था तो वहाँ काफिले में फंस गए। जैसे तैसे करके मतलब पीजीआई पहुँचे तो वहाँ उन्होंने जो गार्ड थे, जो पुलिस सिक्योरिटी थी, उन्होंने मतलब इमरजेंसी में जाने नहीं दिया, ना ही डायलिसिस के लिए कोई वो करा। बहुत परेशानी उठानी पड़ी। तो जब जैसे तैसे करके हाथ जोड़ के प्रार्थना करके जब वहाँ पहुँचे तो वहाँ जब पहुँचे तो वहाँ अंदर जैसे ही लेके गए तो उन्होंने भाई को मृत घोषित कर दिया।
मनमोहन सिंह की चिट्ठी भी आई थी, उन्होंने माफ़ी मांग।
हाँ जी, मनमोहन सिंह ने मतलब सांत्वना दी और उन्होंने मतलब अफसोस ज़ाहिर किया। उन्होंने एक लेटर भी दिया, लिखा कि भाई हमें इसका बड़ा अफसोस है, आगे से हम ये कोशिश करेंगे कि भाई ऐसा कोई हादसा ना हो।
हम Ambala Breaking News के माध्यम से आम लोगों से भी अपील करते हैं कि वह जब भी किसी एंबुलेंस को देखें तो पहले एंबुलेंस को रास्ता दें, क्योंकि इंसानी जिंदगी से ऊपर कुछ भी नहीं।